आपने कई सारे वीडियोस देखे होंगे, क्योंकि गर्भावस्था एक ऐसा टाइम होता है जिस समय आप सोचते हैं कि आप क्या ऐसा बेहतर कर सकते हैं जिससे कि आप अपने बच्चे के लिए और ख़ुद के लिए काफ़ी अच्छी हेल्थ को साबित कर सकें। क्योंकि बहुत सारे ऐसे फूड आइटम होता है जिसको हम लोग अवॉइड करते हैं प्रेगनेंसी में, बहुत सारी ऐसी एक्सरसाइजेज होती हैं जिसको अवॉइड की जाती हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसी भी चीज़ें होती हैं जिसको करने से आपकी नॉर्मल डिलीवरी होती है, या बहुत तमाम तरह की चीज़ें जो आपके दिमाग में घर करती हैं कि क्या करें क्या नहीं करें, वो सारी वीडियोस एक तरफ है। लेकिन आज मैं एक ऐसी चीज़ के बारे में बताऊंगी, एक ऐसे एक्सरसाइज के बारे में बताऊंगी जिसको अगर आप नियमित अपने प्रेगनेंसी में पूरी तरह से आपने कर लिए तो उसके फ़ायदे आपको बहुत सारे तरह के मिलेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, रिक्वेस्ट यही करूँगी कि प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे स्वागत है। तो प्रेगनेंसी में हमारे दिमाग में सारी तमाम तरह की चीज़ें चलती रहती हैं, ये एक्सरसाइज करेंगे तो नुकसान होगा, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में करें या नहीं करें, थर्ड ट्राइमेस्टर में करें नहीं करें। लेकिन एक चीज़ जो कि आप अपने थ्रू आउट द प्रेगनेंसी, अगर आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल नॉर्मल प्रेगनेंसी है, हाई रिस्क का कोई भी चांस नहीं है, कोई कॉम्प्लिकेशन इन्वॉल्व नहीं है, तो आप जिस समय आपका पॉजिटिव आता है, आप जब मेडिकेशन पे आ जाते हैं, आपको एक्स्ट्रा प्रोजेस्ट्रॉन के इंजेक्शन्स वगैरह लग जाते हैं, यानी कि पूरी तरह आप मेडिकेशन पे आ जाते हैं। उसके बाद जो नंबर वन चीज़ करनी है, आपको सिर्फ और सिर्फ वॉकिंग करनी है। वॉकिंग इतना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, मैंने अपने खुद के वीडियोस में बहुत ज़्यादा वॉकिंग के फ़ायदे बताए हैं। वॉकिंग में आप बहुत ज़्यादा चांसेस ये बना लेते हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो, डिस्पाइट ऑफ अदर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आए, तो आपको 95 से लेकर 98% तक चांसेस आपकी नॉर्मल डिलीवरी के सिर्फ वॉकिंग के वजह से बनते हैं। इसका मतलब कि आपका जो पहला फ़ायदा होता है वो आपकी नॉर्मल डिलीवरी को लेके होता है कि अगर थ्रू आउट द प्रेगनेंसी अगर आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी है तो आपको वॉकिंग ज़रूर करना चाहिए, इससे आपकी नॉर्मल डिलीवरी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा महिलाएं कॉन्शियस होती हैं अपनी वेट को लेके, कि वेट अगर एक बार बढ़ता है तो जल्दी से कम होने का नाम नहीं लेता है, और स्पेशली अगर पोस्टपार्टम डिलीवरी की बात की जाए, अगर डिलीवरी के बाद का जो वेट होता है उसको सडन आपको घटाना आपके लिए मुश्किल होता है। तो जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा वेट को लेके इश्यूज़ होते हैं, चाहे अगर वो ओवरवेट हैं तो उनके मन में प्रॉब्लम ये रहेगी कि क्या नॉर्मल डिलीवरी होगी या नहीं होगी, क्योंकि हमारा वेट बहुत ज़्यादा है, बीएमआई बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे केस में आप अपने वजन को भी नियंत्रित रख सकते हैं। हेल्दी वेट गेन होना चाहिए आपकी थ्रू आउट द प्रेगनेंसी. अगर आपकी सिंगल प्रेगनेंसी है तो 10 से 12 किलो की वजन का अगर इंक्रीमेंट होता है, अगर बढ़ता है तो वो नॉर्मल है। लेकिन अगर ट्विन प्रेगनेंसी है तो 15 से 18 किलो तक का भी वजन बढ़ना आपके लिए नॉर्मल होता है। लेकिन इन सारे जो भी चीज़ें हैं, जो भी फैक्टर है आपका जो नॉर्मल वेट गेन होना चाहिए और उसके बाद आप आसानी से वेट लूज़ भी कर सकते हैं, तो अपने बॉडी को काफ़ी ज़्यादा एक्टिव बनाने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा आप अपने बॉडी को एक्टिव बनाइएगा उतना वेट गेन एक्स्ट्रा होने के चांसेस कम होंगे, तो आप अपने वेट को अच्छी तरह से मैनेज भी कर सकते हैं। तो ये दूसरा इसका बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। वहीं पर अगर मैं तीसरे फ़ायदे की बात करूं तो जिन महिलाओं को काफ़ी अच्छी तरह से वॉकिंग की आदत होती है प्रेगनेंसी में, उनके जो लोअर बॉडी पार्ट का जो एरिया होता है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, मसल्स में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ आते हैं। तो नॉर्मल डिलीवरी में जितना पेन जो नॉर्मल महिलाओं को फील होता है उससे कम से कम 50 से 60% दर्द उन महिलाओं को कम होता है जिन्होंने थ्रू आउट द प्रेगनेंसी जो वॉकिंग का सहारा लेती हैं, वॉकिंग रेगुलरली करती है, क्योंकि जो लोअर बॉडी मसल्स होते हैं उनमें काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ आती है, ताकि जब बच्चे का सर आउट होता है तो उस टाइम पे वो उस दर्द को कोप अप कर पाएँ, उनकी मसल्स इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं ताकि वो बच्चे को आराम से डिलीवर कर पाएँ। तो ये सारे फ़ायदे आपने देखे हैं, काफ़ी अच्छे फ़ायदे हैं। लेकिन अगर मैं चौथे फ़ायदे की बात करूं, आप बोलोगे कि कितने सारे फ़ायदे हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आपका मूड स्विंग्स होता है, क्योंकि कई बार आपके हार्मोन काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हैं, घटते हैं, हार्मोन में काफ़ी तेज़ी से बदलाव होता है, कई बार आपको नॉजियाटी का फील होते हैं, वॉमिटिंग फील होती है और उस टाइम पे आपको बिल्कुल खाने की इच्छा नहीं करती है। लेकिन जैसे ही आप अपने ध्यान को भटकाते हैं, क्योंकि आपने बचपन से भी सुना होगा अपनी माओ से कि अपने ध्यान को भटकाओ, थोड़ा सा टहल के आओ, तुमको खाने की इच्छा करेगी। अगर आपको वॉमिटिंग फील हो रही है तो क्या करते थे, सारे खिड़कियों दरवाज़ों को खोलते थे, फ्रेश एयर को ले लो ताकि तुमको खाने की इच्छा कर जाए या वॉमिटिंग तुमको फील नहीं हो। तो जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा मॉर्निंग या इवनिंग सिकनेस होता है उनके लिए वॉकिंग एक रामबाण उपाय हो सकता है, क्योंकि वो जब वॉकिंग करती हैं तो उनका थोड़ा सा ध्यान भटकता है, थोड़ा सा फ्रेश एयर अगर वो लेती हैं तो उनको अंदर से खाने की इच्छा भी करती है। तो, तो ये सारे जो बेनिफिट बताएं ये सिर्फ और सिर्फ वॉकिंग से होती है। लेकिन अभी रुकिए, अभी एक और बेनिफिट बाकी है जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारी महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा उनके स्लीप में डिस्टर्बेंस होती है, क्योंकि जैसे जैसे उनके पेट का बढ़ोतरी होता है, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, उनके रीढ़ की हड्डी में, उनके जो भी जो पेल्विक मसल्स होते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से उनको प्रॉपरली स्लीप आना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो ऐसे केस में जब आप अपनी बॉडी को वर्कआउट में करते हैं, आधे घंटे की अगर ब्रिस्क वॉक आप करते हैं, नॉर्मल वॉक भी करते हैं, तो आपका शरीर एग्जर्शन में आता है, आपका शरीर कुछ वर्कआउट करता है। तो वर्कआउट करने से क्या होता है कि आपको प्रॉपर स्लीप आती है, स्लीप का डिस्टर्बेंस नहीं होता है। क्योंकि बहुत सारी महिलाओं को आपने देखा होगा कि तीन तीन चार चार बजे तक रात तक वो फ़ोन का इस्तेमाल करती हैं, उनको अच्छी तरह से नींद ही नहीं आती है। तो जिन महिलाओं को रात में नींद नहीं आती है, कम से कम दिन में आप आधे से एक घंटा वॉकिंग करिएगा तो आपको आपका शरीर थकेगा और थक के आपको काफ़ी अच्छी नींद आएगी। और जितना ज़्यादा आपकी नींद की क्वालिटी अच्छी होगी, स्लीप क्वालिटी अगर आपकी इम्प्रूव होगी, उतना आपके हार्मोन भी बैलेंस रहेंगे। तो ये सारे जो मैंने आपको बेनिफिट्स बताए, ये बहुत ही अद्भुत बेनिफिट है जो कि सिर्फ आपको एक एक्सरसाइज यानी वॉकिंग से हो सकती है। तो इसलिए वॉकिंग को आप स्किप मत करिए। अगर आपका हेल्थ जितना अलाउ करता है, जितना आप अगर अच्छी तरह से वॉक अगर कर सकते हैं, मतलब ऐसा नहीं कि अपने शरीर को बहुत ज़्यादा थकाना है आपको, ऐसा नहीं करना है। प्रॉपर टाइम पे आपको रेस्ट भी करना है, प्रॉपर टाइम पे आप अपने वॉकिंग के स्टेप्स भी बढ़ा सकते हैं या फिर आप इसको स्लो कर सकते हैं या फास्ट कर सकते हैं, आपके शरीर के ऊपर है कि आप किस तरह से वॉकिंग को ट्रीट कर सकते हैं। लेकिन आपको रेगुलर आपको वॉकिंग ज़रूर करनी है। 30 से 35 मिनट की वॉकिंग तो आपको मिनिमम ज़रूर करनी चाहिए। तो इतने सारे बेनिफिट्स देखने के बाद मुझे नहीं लगता है कि कोई भी लेडी अगर उनकी नॉर्मल प्रेगनेंसी है तो वो वॉकिंग को स्टॉप कर सकती हैं। तो वॉकिंग करिए, बस आपकी सारी प्रेगनेंसी एकदम यूं ही यूं ही फटाफट अच्छे से सुखद निकल जाएगी। इसी कामने के साथ ये वीडियो एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल के अदर वीडियोज़ देखिए जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। Thank you so much for watching twins my world care.